आंदोलन का आज 79 दिन है, 6 फरवरी को देश में चक्का जाम का एलान किसानों ने कर दिया है, संयोक्त किसान मोर्चा की बैठक में ये फैसला लिया गया, दुपहर 12 बजे से दुपहर 3 बजे तक चक्का जाम किया जाएगा, गाजीपूर टिकडी सिंगू बॉर्डर पर पर सुरक्षय वस्ता कड़ी की गई है, कई लेयर की बैरिकेटिंग लगाई गई है, कीलों से बैरिकेटिंग की गई है, ताकि किसान दिल्ली में प्रवेश ना कर सकें, और उधर किसानों ने 6 फरवरी को चक्का जाम करने का एलान किया है, किसान आंदोलन का नया केंद्र पर सुरक्षय वस्ता कड़ी और इसी के साथ कई लेयर की बैरिकेटिंग लगाई गई है, पुलिस की कई टी में तैनात हैं, कई यूनिट्स पुलिस की मौजूद हैं, ताकि किसानों को दिल्ली जाने से रोका जा सके, वहीं किसानों ने बड़ी मात्रा में एलान किया है, क चैफर वरी को चक्का जाम करेंगे, दुपहर बारा बजे से तीन बजे तक चक्का जाम करेंगे किसानों किसान आंदोलन का जुनहत्तरवा दिन हैं, जबीर संयुक्त किसान मौचा ने एलान किया है, कि 6 फरवरी को देश प्यापी चक्का जाम करेंगे, भारते किसान यूनियन के नेता बलबीर सिंग ने प्रेस कॉन्फरेंस में कहा, हम 6 फरवरी को दुपहर बारा बजे से तीन बजे तक रोड ब्लॉक करेंगे, और उन्हें कहा कि प्रदर्शन स्थलों पर इंटरनेट बैन है, बजट में किसानों को नजर अंदास किये जाने और अन्य मुद्दों को लेकर हम चक्का जाम करेंगे, किसान नेताओं ने आरोप लगाया कि किंद्री बजट 21 में किसानों कि अंदेखी की गए और उनके विरोध स्थलों पर पानी और बिजली की आपूर्ती को बंद कर दिया, बतादे सयुक्त किसान मूर्चा के नेतरित में दिल्ली की सीमाओं पर किसानों का अंदोलन दो महीने से अधिक समय से चल रहा है, आंदोलन कारी किसान तीन ने करशी का प्ले में तब्दील कर दिया गया, पुलिस ने वहां सुरक्षा कड़ी कर दी और बेरिकेट की संक्या बढ़ा दी है, दिल्ली उतरप्रदेश की सीमा पर गाजीपूर में वहानों की आवजाही रोकने के लिए कई सतर ये बेरिकेट लगाए गये हैं, लोगों को पैदल च किसान फिर से उस जगह पर सहज हो गए हैं, लंगरों से भोजन आना भी शुरू हो गया है, बता दे इसी जगह पर तब हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला था, जब किसानों को पुलिस की तरफ से जगह चोड़ने का आदेश मिला था, लेकिन भारते किसान यूनियन काफी तेजी से बदल गया और अब गाजी पूर बॉर्डर पर हजारों की संक्या में किसान डटे हुए हैं, चौधरी अमाई से योगी अमाई साथ लाइब जुड रहे हैं, जावेद किसान अंदोलन से जुड़ी जो तमाम अपडेट से हम अपने दर्शों को बता रहे है 6 फरवरी के कारिक्रम के बारे में भी हम बता चुके हैं जब किसानों ने का है चक्का जाम करेंगे वो 6 फरवरी को, क्या कुछ अपडेट है? किसान अंदोलन से जुड़े नेता आवान करते हैं, तो उसका असर भी दिखाई देता है, क्योंकि जिस तरीकिस्टी किसान यूनियन के प्रवक्तार राकिस्टिकेट ने भावुक्ता में बयान दिया था, उनके आंसू तक चलग देता है, उसको देखते हुए जहां एक त किसान अंदोलन ने तेज जती पकड़ ली यानि कि उनकी भावक्तार उनके आसू से पूरे देश की किसान एक जूट हो गए और उन्होंने कई ऐसी बहा पंचायते की और एक जूटा दिखाते हुए तब आप जो किसान है वो टेक्सर टोली में सवा रहा हुए गाजीपू किसान वारी तादाद में लगतार यहां किसान मौजूद है लगतार किसान आज जाए टैक्स आवर महोगा रहे है यानि कि जो पहले जो किसान अंदोलन धीर दीरे जो तम पढ़ रहा था या जीरे खतम होने कार पर था वो अब बड़ा उगरो रूप ले लिया यानि कि बड़ा अंदोलन छेडा और उन्होंने दिल्ली भी कुछ कर लिया जिसमें बड़ा मामला साम लाया उसी को देखते हुए दिल्ली पुलिस की जो लाकामी सामिश थी क्योंकि जिस तरी के लालकिला कार्ण हुआ बड़ा सर्बलाग कार्ण था सासाथ उसको एतियास ब्रत्य बड़ा अब दिल्ली पुलिस में फुकास तोर पर यूपी से जोड़े बोर्डर है या आदंग्यार का बोर्डर हो चांगा जीपुर बोर्डर हो यह ऐसी बोर्डर है वहां पर बैरिकेटिट लगा दिया है यानि सीमंटिद दिवार बना बिलकुल खड़ी कर दी है एक ऐ इसी बैरिकेटि लगा कर वहां पर भारी तादर में फोर्स को बितानात कर दिया है यानि कि 6 परवरी की जो तैयारी चल रही है उसको देखते हुए एहतियाद बरती जा रही है जिला परसासन स्वाम तरह के इंतजामत कर रहे है इधर अगर गाजयवाद की बात करूं तो परसासन से झुड़े आला अधिकारी भी मौकेपन मौाइना कर रहे है अब बहुत आपका परकार किले शुक्तर आपका जावेट रुकेंगे ब्रेक के लिए ब्रेक उस पार खबरों का सिलसला जारी रहेगा